हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। फिर से नए video के साथ आज हम ऐसे जानवर के बारे में बात करेंगे जिसे आप चिड़ियाघर में देखे होंगे या कहीं जो पर्यटक स्थल है वहाँ पे उसको संरक्षित किया जाता है। यह जो जानवर बहुत ही इंस्ट्रक्शन कंडीशन में है। धीरे धीरे इस जानवर का प्रजाति विलुप्त होते जा रहा है। अब काफ़ी कम ही संख्या बच गया है। सरकार इस पर बैन लगा चुकी हुई है और इसके लिए बहुत सारा सरकारी और गैर सरकारी क्षेत्र भी बनाए हुए हैं जिसमें इनको सुरक्षित रखा जाए। और ये बिल्ली के सबसे बड़ी प्रजातियां हैं। video के लास्ट तक बने रहें क्योंकि video काफ़ी इन्फॉर्मेशनल होने वाली है। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ऐसे इन्फॉर्मेशनल video आपको मिलता रहेगा। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। बाघ न केवल बिल्ली प्रजाति का सबसे बड़ा और ताकतवर जानवर है, बल्कि ध्रुवीय भालू और भूरे भालू के बाद पृथ्वी पर तीसरा सबसे मांसाहारी जानवर भी है। एक बाघ का जीवन काल जंगल में लगभग दस वर्ष और चिड़ियाघर में लगभग इसके दुगुना होते हैं। मादा बाघ का गर्भकाल तीन से पाँच महीने का होता है। वह एक बार में तीन या चार बच्चों को जन्म दे सकती है। बाघ के जब बच्चे पैदा होते हैं तो वे अंधे होते हैं। एक से दो सप्ताह के बाद उनकी आँख खुल जाती है और उसमें से केवल आधे ही बच्चे जीवित रह पाते हैं। शावक छः महीने की उम्र में शिकार करने का हुनर सीखना शुरू कर देते हैं, लेकिन लगभग अठारह महीने की उम्र तक वे अपनी मां के ही साथ रहते हैं। एक बाघ का वजन 300 किलो तक और लंबाई 13 फीट तक हो सकती है। नर बाघ मादा बाघ से आकार में बड़े होते हैं। बाघ के दांत लगभग चार इंच लंबे होते हैं। बाघ की पूंछ तीन फीट लंबी होती है और यह उन्हें अपनी संतुलन बनाए रखने में मदद करती है। बाघ स्वाभाविक रूप से मांसाहारी होते हैं और वे केवल मांस ही खाते हैं। इनका पसंदीदा भोजन जंगली भैंस, जंगली सुअर और हिरन होते हैं। बाघ शिकार खोजने के लिए रात का इंतजार करते हैं क्योंकि अंधेरे में देखने की क्षमता इंसानों से छः गुना बढ़ जाती है और वे हमेशा गर्दन के पीछे हिस्से पर ही वार करते हैं। उनके दस प्रयासों में से लगभग एक बार ही सफलता मिलती है। बाघों के पैर गजदार होते हैं जिससे वे बिना आवाज़ किए अपने शिकार की ओर बढ़ सकते हैं। बाघ अक्सर अकेला रहना पसंद करते हैं और यह उनका अपना क्षेत्र होता है। वे अन्य बाघों को अपने क्षेत्र से दूर रखने के लिए पेड़ पौधे पर पेशाब करके अपने क्षेत्र को चिन्हित करते हैं। बाघ का पैर इतना मजबूत होता है कि वह मरने के बाद भी कुछ देर खड़ा रह सकता है। बाघ के दिमाग का वजन 300 ग्राम होता है। सभी मांसाहारी जानवरों में यह दूसरा सबसे बड़ा मस्तिष्क है। बाघ नौ प्रकार के होते हैं, लेकिन पिछले अस्सी वर्षों में तीन प्रकार के बाघ विलुप्त हो गए हैं। सफ़ेद बाघ की पैदा होने की संभावना दस हजार में से एक होती है। बाघ के शरीर पर पाई जाने वाली धारियाँ भी हमारी उंगलियों के निशान की तरह ही यूनिक होती है।
एक बाघ 18 हर्ट्ज तक की आवाज़ निकाल सकता है और उसकी दहाड़ तीन किलोमीटर दूर से भी सुनी जा सकती है। बाघ पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है और लगातार छः किलोमीटर तक तैर भी सकता है। बाघ अच्छे तैराक होते हैं और उन्हें पानी में खेलना बहुत पसंद होता है। बाघ तीस फीट लंबी और हवा में बारह फीट ऊंची छलांग लगा सकता है। बाघ के पिछले पैर आगे के पैरों से बड़े होते हैं, जिससे वे 20 से 30 फीट तक छलांग लगा सकते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि हर बाघ के कान के पीछे सफ़ेद रंग के गोल धब्बे होते हैं। बाघ केवल एक भोजन में 50 किग्रा तक मांस खा सकता है, यानी कि 400 बर्गर के बराबर। नर बाघ का वजन 90 से 310 और मादा का वजन पैंसठ से 170 किलोग्राम होता है। एक साइबेरियन बाघ का वजन 660 पाउंड तक हो सकता है। सुमंत बाघ आकार में सबसे छोटा बाघ है। नर सुमंत tiger का वजन दो सौ पैंसठ पाउंड होता है, जो मादा शेर के वजन के बराबर होता है। बाघ की सभी प्रजातियों में बंगाल tiger सबसे आम बाघ है। बाघ वर्षा वनों, घास के मैदानों, सावना, यहाँ तक कि दलदल भागों में भी पाए जाते हैं। बाघ के सामने के पंजे का एक पंच आपके जान के लिए काफ़ी है। बाघ और जबड़े और दांत इतने मजबूत होते हैं कि वो अपने शिकार का गला एक झटके में ही तोड़ सकता है। यादाश्त के मामले में बाघ इंसानों से ज़्यादा तेज होते हैं। इनकी यादाश्त इंसान से तीस गुना अधिक तेज होती है। डब्ल्यू डब्ल्यू ई के रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के जंगल में केवल तीन हज़ार आठ सौ नब्बे बाघ ही बचे हैं, जिनमें से सत्तर प्रतिशत भारत में है और कर्नाटक में भारत में सबसे ज़्यादा चार सौ आठ बाघ हैं। हैरानी की बात यह है कि जंगल में इतने बाघ नहीं है जितने बाघों के द्वारा पाल रखे हैं। बाघ किसी अन्य प्रजाति के बड़ी बिल्लियों के साथ संभोग कर सकते हैं। नर बाघ और मादा बाघ शेर के मिलन से पैदा होने वाले बच्चों को tiger कहा जाता है और नर शेर और मादा बाघ के मिलने से होने वाले बच्चों को लिगर्स कहा जाता है। बिल्ली अपने डीएनए का लगभग 90.56 प्रतिशत बाघों के साझा करती है। दूसरे शब्द में आप यह कह सकते हैं कि आप बाघ पंचानवे प्रतिशत बिल्ली ही होती है। उन्नीसवीं सदी में अकेले भारत और नेपाल में एक बाघ ने 430 लोगों की जान ले ली थी। मूंछ से लेकर पूंछ तक बाघ के शरीर के हर हिस्से को बेचना या खरीदना गैरकानूनी है। भारत सहित बांग्लादेश, मलेशिया और दक्षिण कोरिया का भी राष्ट्रीय पशु बाघ है।